हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आपने अक्सर पत्नी को CrPC के section 125 के तहत अपने पति से भरण पोषण यानी कि maintenance मांगते हुए सुना होगा, देखा होगा, या वो डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के तहत compensation मांगती है, पति से maintenance मांग, मांगती है। लेकिन आज थोड़ा मामला उल्टा है, क्योंकि आज के केस में पति ने पत्नी से maintenance मांगा है, किस आधार पर मांगा है, और ये तमिलनाडु का मामला है और इसमें तमिलनाडु के अदालत ने maintenance के आदेश भी दे दिए पत्नी के खिलाफ, तब ये मामला हाईकोर्ट में गया। तो दोस्तों क्या पूरा केस है, क्या इस केस के अजीबोगरीब फैक्ट्स हैं, ये सब मैं आपको इस वीडियो में अब बताने जा रहा हूं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त आप मिलते रहें। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों Madras High Court में एक सिविल मिसलेनियस एप्लीकेशन आई नंबर 1730 2022 की, और इसमें जो जजमेंट दिया honourable mister justice R Subramanian और ऑनेबल मिस्टर जस्टिस गोविंद राजन थिलकवाड़े वाड़े। तो दोस्तों ये जजमेंट अभी हाल ही में दी गई है और ये जजमेंट एक अपील पर दी गई जो Family Courts Act 1984 की section 19 के तहत फाइल की गई पत्नी के द्वारा और Family Court के ऑर्डर को असेल किया गया, जहां पर Family Court ने पत्नी को आदेश दिए थे कि वो पति को हर महीने बीस हज़ार रुपये का maintenance पे करे ताकि वो अपना जो है गुजारा कर सके। तो दोस्तों इसमें हस्बैंड ने एक पिटीशन फाइल की थी डिवोर्स की क्रुएल्टी के ग्राउंड पे, और उस एप्लीकेशन, उस पिटीशन के पेंडिंग रहने पर हस्बैंड ने एक और एप्लीकेशन फाइल की कि उसको maintenance दिया जाए, आ, ये कहते हुए इस ग्राउंड पर कि उसको जो है पत्नी ने घर से बाहर निकाल दिया है और उसके पास रहने का मकान नहीं है और वो कुछ भी करने के में सक्षम नहीं है, आ, क्योंकि वो एक बीमारी से पीड़ित है, हार्ट की आ, जो है बीमारी उसको है, और इस वजह से उसने पत्नी से compensation मांगा, आ, इन, आ, उसमें maintenance मांगा, इंटरिम maintenance. दोस्तों Madras High Court में वाइफ की तरफ से कहा गया कि at the time of marriage the husband did not have a permanent job, कि शादी के वक्त पति की कोई भी परमानेंट जॉब नहीं थी। She had pledged jewels, और उसने अपने गहने गिरवी रखकर और जो है फाइनेंस का बिजनेस शुरू किया, लेकिन वो बिजनेस नहीं चला। उसके बाद आ, उन्होंने एक बैंक से लोन लिया और तब आ, घर परचेज़ किया और पत्नी आ, जो है बिजनेस करती हैं रियल एस्टेट का, अपना घर चला रही हैं, और जबकि पति जो है आ, वो आ, कोई कामकाज नहीं करते, वो एक हैबिचुअल ड्रिंकर उनको बताया गया जो ड्रिंक करते हैं और झगड़ों में इंडल्ज रहते हैं। तो दोस्तों Family Court फैमिली जज ने आ, इस फैक्ट का जो है नोट लिया कि हस्बैंड की एंजियोप्लास्टी हो चुकी है और वो जो है उनके स्टेंट डलवाए गए हैं हार्ट में। पत्नी को आदेश दिए कि वो हर महीने आ, अपने आमदन में से बीस हज़ार रुपये पति को कंपन जो maintenance है वो पे करें। And angioplasty is not a major heart surgery. और पत्नी की तरफ से कहा गया कि एंजियोप्लास्टी जो है को बड़ी हार्ट सर्जरी नहीं है, which would cripple a person है, जो एक व्यक्ति को इतना अक्षम बना देगी कि वो कामकाज करने के लायक नहीं रहता। Angioplasty as commonly understood is a fixation of a stent for widening the blood vessels. और एंजियोग्राफी का जहाँ तक हम समझते हैं कि वो स्टंट डाले जाते हैं ताकि जो हमारी ब्लड की वेसल्स हैं वो चौड़ी रहे और उनमें ब्लड का सर्कुलेशन ठीक होता रहे। It does not incapacitate a person. और जो है स्टंट डलने से कोई भी व्यक्ति इतना पंगु नहीं होता, इतना अक्षम नहीं होता कि वो कोई काम ना कर सके। The the husband can always do his business. अब जो पति है वो अपना बिजनेस कर सकता है, अपना काम कर सकता है। दोस्तों माननीय Madras High Court का इस संबंध में क्या निर्णय था, क्या ऑब्जर्वेशंस थी, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। माननीय Madras High Court ने कहा कि लर्नड जज magnified a small procedure as if the husband is totally incapacitated and proceeded to grant maintenance की फैमिली जज ने एक छोटे से प्रोसीजर को एंजियोप्लास्टी के जो है जो प्रोसीजर किया गया, स्टंट डाले गए, उस छोटे से प्रोसीजर को इतना बड़ा बना दिया कि पति को टोटली इनकैपेसिटेट, टोटली पंगु दिखाया गया और यहाँ तक कि जो है उनको कंपनसेशन भी, अब maintenance भी पति से अब दिलवा दी, देने के आदेश दे दिए। We have looked into the income tax returns of the husband. और माननीय Madras High Court ने कहा कि हमने पति के इनकम टैक्स के रिटर्न देखे हैं and find to and find he has returned an income of rupees eight lakh during the year 2017-18 और 2017-18 के दौरान उनकी 8 लाख इनकम हुई और।
उन्नीस बीस के दौरान चार लाख इक्कीस हज़ार आठ सौ चालीस रुपये इनकम हुई और दो हज़ार बीस इक्कीस के दौरान छः लाख दस हज़ार दो सौ चौदह इनकम हुई और दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस को लेकर छः लाख सत्ताईस हज़ार चार सौ सैंतालीस रुपये जो है पति ने अलग से कमाए हैं, खुद कमाए हैं और उनकी इनकम इनकम टैक्स रिटर्न भरी है, जो कि एक एविडेंस पे रिकॉर्ड है, रिकॉर्ड किया गया है। और इन, इस एविडेंस को देखते हुए we don't think we could sustain the order of family court. और इस एविडेंस को देखने के बाद माननीय Madras High Court ने कहा कि हम नहीं समझते कि हम Family Court के इस ऑर्डर को सस्टेन कर सकते हैं, इसलिए इस अपील को अलाउ किया गया जो वाइफ की तरफ से फाइल की गई थी। And the order granting interim maintenance is set aside, और जो इंटरिम maintenance का जो ऑर्डर था देने का उसको सेट असाइड किया गया। और माननीय कोर्ट ने कहा कि एंजियोप्लास्टी से कोई भी व्यक्ति इतना इनकैपेसिटेट नहीं होता कि वो अपना गुजारा ना कर सके, कोई कामकाज ना कर सके या अपनी लाइवलीहुड को ना चला सके। तो दोस्तों ये बहुत ही अजीबोगरीब केस था जो माननीय Family Court तमिलनाडु ने दिया और बाद में Madras High Court ने इसमें हस्तक्षेप करके इसको जो है सेट असाइड किया इस ऑर्डर को। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। हाँ, मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ। Have a very nice day. Tata, bye bye, take care.